अब आगे जानते हैं how to convert, यानी कि इसे कन्वर्ट कैसे करें। तो हमने आपको इंट्रिंसिक वैल्यू और पोजिशनिंग के बारे में तो बताया है। अब आप कन्वर्जन के थ्री स्टेप्स के साथ प्रोसीड करेंगे। अगर आप अपने विक्ट्री इक्वेशन में फिर से जाए तो देख सकते हैं कि हम पहले से ही प्रमोशन पार्ट में हैं। कन्वर्ट का मतलब है सेल करना, यानी कि प्रॉफिट कमाना। कन्वर्जन के ये थ्री स्टेप्स क्या है, आइए जानते हैं। पहला है प्री फ्रेमिंग, ये आप अपना ऑप्ट इन प्रोडक्ट देने से पहले करते हैं। दूसरा है इंडोक्ट्रिनेशन, जब आपके कस्टमर्स ऑप्ट इन लेते हैं और आपके लैंडिंग पेज तक पहुंचते हैं। और फाइनली तीसरा वाला है कन्वर्जन, और ये तब होता है जब आप अपनी एक्चुअल सेल्स करते हैं, और ये वो टाइम है जब कस्टमर्स आपके प्रोडक्ट को खरीदते हैं। इसके बाद आपको ना कस्टमर से कम्युनिकेशन लगातार बनाए रखना होता है। तो हर स्टेप के लिए कुछ मटेरियल है जो आप यूज कर सकते हैं। अब जब आपके पास अपना प्री फ्रेमिंग, इंडोक्ट्रिनेशन और कन्वर्जन मटेरियल है, तो अब आपका टारगेट होगा कि कस्टमर्स में अपने प्रोडक्ट की इतनी डिमांड रखना कि लोग आपके बेचने से पहले ही आपका प्रोडक्ट खरीदना चाहे। इससे आपका प्रॉफिट, डिमांड और इंट्रिंसिक वैल्यू तीनों बढ़ेगी। आइए अब आगे जानते हैं प्री फ्रेमिंग के बारे में। आप अपनी पोजिशनिंग को कैसे डिप्लॉय करेंगे? आप ये प्रमोशन के थ्रू कर सकते हैं। इस पॉइंट पर अभी आपके कस्टमर्स के पास ऑप्ट इन का ऑप्शन नहीं है, अभी वो आपके सेल्स फनल के अंदर भी नहीं आए हैं, तो आपको उन्हें प्री फ्रेमिंग मटेरियल देना होगा। वो इसीलिए ताकि वो आपको समझ सके और लाइक करे। मार्केट में आपका प्रोडक्ट कंज्यूम होने से पहले ही आपको प्री फ्रेमिंग करनी पड़ेगी। वो इसीलिए क्योंकि जब तक कस्टमर्स ऑप्ट इन करे उससे पहले ही वो आपके फैन बन जाए। अभी उन्होंने ना आपका प्रोडक्ट देखा भी नहीं है, मगर वो इसे लेना चाहते हैं। तो प्री फ्रेमिंग और इंडोक्ट्रिनेशन का गोल है आपके कस्टमर्स को एक्चुअल कन्वर्जन प्रोसेस तक लाना। जी हाँ, जब आप उनके साथ एक रिलेशनशिप को बिल्ड कर रहे हैं तो आपको अपनी गुडविल उन तक पहुंचानी होगी, क्योंकि कस्टमर्स के साथ आपको सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट नहीं कमाना है, बल्कि आप उन्हें सच में हेल्प करना चाहते हैं। Frank Kern इस बात पर जोर देते हैं कि आपको सच में अपने कस्टमर्स की केयर करनी चाहिए। इंफॉर्मेशन बिजनेस के लिए कन्वर्ट बेस्ट काम करता है। आप लोगों को बेटर बनने में हेल्प कर रहे हैं। आपका प्रोडक्ट फिटनेस हो सकता है या डाइट, रिलेशनशिप फाइनेंस या कुछ भी जो लोगों की लाइफस्टाइल इंप्रूव कर सके। तो ये प्रोसेस आपकी सेल्स बनाने के बाद में भी नहीं रुकता है। आपको अपने कस्टमर्स के साथ अपने रिलेशन को नर्चर और मेंटेन भी करना है। Cult following of raving fans इसी तरीके से बनाए जाते हैं। इसी तरीके से आपको Repeat Buyers भी मिलते हैं।
और हाँ, ये याद रखें कि आपको गुडविल हमेशा कम्युनिकेट करनी है। अपने कस्टमर्स की हेल्प करना एक सही चीज़ है, साथ ही ये सेलिंग को फास्टर और इजियर बना देता है, जिससे ये सबके लिए एक विन विन सिचुएशन जैसा है। अब आप कौन सा प्री फ्रेमिंग मटेरियल यूज़ कर सकते हैं? ये वो मटेरियल्स है जो आपका मार्केट एक्चुअल इंटरेक्शन से पहले ही देख लेता है। आपका प्री फ्रेमिंग मटेरियल्स आपका पे पर क्लिक एड्स हो सकता है या वायरल वीडियोस, ब्लॉग्स, आर्टिकल्स और इंटरव्यू। चलो पीपीसी एड्स या पे पर क्लिक एड्स से शुरू करते हैं। जो आप अपने एड में डालेंगे वो आपके बारे में लोगों की ओपिनियन को ग्रेटली इन्फ्लुएंस करेगा। इसके अलावा पे पर क्लिक एड्स के दूसरे फ़ायदे भी हैं। ये मैग्नेट्स की तरह है जो सिर्फ़ उन्हीं कस्टमर्स को अट्रैक्ट करता है जो कि आपको चाहिए। Frank Kern के एक पे पर क्लिक एड का एक एग्जाम्पल लेते हैं। ये उनके यंग, रिच और क्रेजी वेबिनार प्रोडक्ट के बारे में है। Frank Kern को अपटाइट कस्टमर्स पसंद नहीं थे, बल्कि उन्हें ऐसे कस्टमर्स चाहिए थे जो कि एंथुजियास्टिक, मजेदार, क्रिएटिव के साथ साथ हार्ड वर्किंग भी हो। तो यंग, रिच और क्रेजी हेडलाइंस Frank Kern के आइडियल कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर सकती थी और यही वो लोग हैं जो एड पर क्लिक करेंगे। मगर जो अपटाइट होंगे वो नहीं करेंगे। वो यही सोचेंगे कि वेबिनार उनके लिए नहीं है। तो याद रहे कि आपको कस्टमर्स के साथ लॉन्ग टर्म रिलेशन बनाना है। यही लोग आपके लिए दिन रात काम करेंगे। इसीलिए आपको ना सिर्फ़ उन्हें ही अट्रैक्ट करना है जो आपके लिए आइडियल है। दूसरा अच्छा प्री फ्रेमिंग मटेरियल है इंटरव्यूज। जिस इंसान ने आपका इंटरव्यू लिया उसका आपकी पोजीशनिंग पे ग्रेट इम्पैक्ट पड़ेगा। अगर आप वो है जो इंटरव्यू ले रहे हैं तो जिसका भी आप इंटरव्यू लेंगे उसका आपकी पोजीशनिंग पर इन्फ्लुएंस पड़ेगा। जैसे कि यूट्यूब पर एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें टॉनी रॉबिन्स Frank Kern का इंटरव्यू ले रहे थे। तो ये फ्रैंक की पोजीशनिंग के लिए एक बहुत बड़ी मदद साबित हुई, क्योंकि Tony Robbins self help business में एक अथॉरिटी है और सेलिब्रिटी भी। तो इस इंटरव्यू की वजह से लोग Frank Kern को भी टॉनी रॉबिन्स के लेवल का समझने लगे थे। वायरल वीडियो एक तरीके से प्री फ्रेमिंग का तरीका है, जैसे ब्लॉग और आर्टिकल्स भी। तो एक टाइम था जब टॉनी रॉबिन्स ने अपने फेमस ब्लॉग में Frank Kern का एक वीडियो अपलोड किया था। ये वीडियो तब लिया गया था जब फ्रैंक टोनी के लॉस वेगस के इवेंट में स्पीकर थे। इस वीडियो में Frank Kern इंटरनेट मार्केटिंग के बारे में सवालों के जवाब दे रहे थे। टोनी ने कैप्शन रखा, इंटरनेट मार्केटिंग लेजेंड, जो Frank Kern को रेफर करता था। ये वन ब्लॉग पोस्ट एक आर्टिकल भी था जिससे लोगों को बिज़नेस में फ्रैंक की अच्छी रेपुटेशन और पोजीशनिंग के बारे में इंफॉर्मेशन मिली।